खबर रीवा से है जहांके चुराटा थाना चेतर के अंतरदर्द मोटर साइकल सवार दो यूवक अचानक करहिया पूल के पास डिवाइडर से टकरा गया जिसमें दोनों मोटर साइकल के साथ ही पूल के नीचे जागिरे इस घटना में एक यूवक की मौके पर ही मौत हो गए जबकि दूसरे घायल यूवक को डायल हंडर की मदद से संजय गांदी अस्पताल ले जाया गया है जहां अस्पताल में यूवक का इलाज चल रहा है इस मौमले में मौके पर पुलिस पहुंच कर चार्च कर रही है अदे हैं अच्छा अधर की बेटी जो अध्याटी थे और जो है उधर से हमारे ख्याल से करहीया मंडी तरफ से आ रहे थे और बियर पुल जो है उकरहिया मंडी वाली उसमें उसमें आपके डिवाइडर में टकराए है पुलिया के दो व्यक्ति नीचे चलेगे दोनों एक का नाम है दिलीप बारी सनाब रामदास बर्मा निवासी आपके चलवा टोला दूसरा है मिरितक सिंसंकर कोल सनाब बिहारी लाल कोल निवासी शवबें टोला उमर प्रचांस बर्मा निवासी शवबें टोला यह मरितवस्था में वहां दियानी के एक को जो जीवित था उसको जो है दिलीप बार्मा को सब्सक्राइब लेकर यहां जी में चाहिए जी में उसको भरती करा है उसका उक्षार हो रहा है सोनोग्राफी बगएरा भी कराई दिये हैं उतके घर के सदस यह भी कोई नहीं कहुंचे हैं हमीं लोग अभी उसकी मदद कर रहे हैं प्रदान अरक्षक 31 बंस वर्धन तिवा प्रदारी